नमस्कार दोश्तों वैसे तो हर कोई अपनी कार को बहुत प्यार करता है और अपनी कार को बहुत अच्छी कंडिशन में रखना चाहता है वैल रखनी भी चाहिए तो इस वीडियो में हम ऐसी पांच आदतों के बारे में बात करने जा रहे हैं जो ज़्यादतर लोगों को नहीं पता होती और जिस वजह से वो अपनी गाड़ी को जाने अन जाने में नुकसान पहुचा रहे होते हैं तो वीडियो को पूरा जरूर देखना एंड कमेंड बॉक्स में ये भी बताना कि आपको सबसे जादर नॉलिजिबल पॉइंट कौन चा लगा आप मैसे जादर तर लोग ड्राइविंग करते समय अपना एक हाथ स्टेरिंग के उपर रखते हैं एंड अपना दूसरा हाथ गेर लिवर के उपर रखते हैं जोकि बहुत गलत है बिकॉस ऐसा करने से आप अपने गेर बॉक्स को डैमेज कर रहे होते हैं क्यूंकि गेर लिवर सिफ्टिंग रेल्स के उपर होता है एंड लगातर हाथ रखने की वजह से वहाँ पर फ्रिक्शन पैदा हो रहा होता है जिसके कार गेर टीद बहुत जल्दे गिज जाते हैं एंड इसी वजह से आपके गेर स्लिप होना भी स्टार्ट हो जाएंगे तो मैं एडवाइस करूँगा या तो अपना दौनों हाथ स्टेरिंग पर ही रखें एक 3 पीम एंड एक 9 पीम की पोजिशन में या फिर अपना दूसरा हाथ आम रेस्ट में रखें जब कुछ लोग अपनी गाड़ी उची जगा से नीचे उतार रहे होते हैं तब या तो ब्रेक पैर रखे रखते हैं या फिर गेर न्यूटरल कर देते हैं या फिर कुछ लोग तो इगनीशन ही आफ कर देते हैं तो मैं बता दूँ इन तीनों में से कुछ भी करना गलत है अगर आप brake pad pair रखे रहते हैं तो आपके brake pads घिश जाएंगे एंड अगर आप ignition off करते हो तो आपकी गाड़ी की power steering जो कि आजकल जातर सभी गाड़ियों में आती है अच्छे से काम नहीं करेगी एंड दिये गए safety feature भी अच्छे से काम नहीं करेंगे जैसे की anti-lock braking system, EVD, airbag इन में सो कुछ भी काम नहीं करेगा इस वज़े से आप गाड़ी को नीचो उतारते समय अपनी गाड़ी को lower gears में रखें जिससे की आपकी गाड़ी control में भी रहेगी एंड आप safely नीचे भी आ जाएंगे बहुत लोग अपनी गाड़ी को मोड़ते समय या फिर किसी भी कारण से back करते समय properly रुकने से पहले ही reverse gear लगा देते हैं and similarly reverse में गाड़ी रुकने से पहले ही first gear डाल देते हैं ये habit आपकी गाड़ी के engine पर बहुत भुरा impact डालती है अगली advice उन लोगों के लिए है जो या तो ठंडी जगों पर drive करते हैं या फिर उनकी गाड़ी पुरानी है जब भी आप कहीं long drive पर जा रहे होते हैं तो अपनी गाड़ी को 2-3 मिनट पहले start करें मतलब start करके खड़ी रखें start करते ही चलते ना बने आप जब भी कभी long drive करके वापस आ रहे हो तो अपनी गाड़ी को आते ही बंद ना करें अगर आपकी गाड़ी में टर्बो चार्ज इंजन है तो because टर्बो चार्जर्स का temperature बहुत ज़ादा होता है और अगर आप अपनी गाड़ी को 30 second के बाद off करेंगे तो उन्हें अपना temperature कम कमने का time मिल जाता है जिससे की suddenly उनका temperature down नहीं होता है तो इस वीडियो में बस इतना ही वीडियो अच्छी लगी हो तो like कर देना and हो सके तो channel को subscribe कर देना मिलते हैं अगली वीडियो में